तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आप लोगों को सबसे पहले मिले। और दोस्तों इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। शेयर करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ, जो कोइन मैं आपको अपनी वीडियो में दिखाता हूँ आपके पास है तो अच्छी बात है, आपके पास ना हो क्या पता आपके यार दोस्तों के पास हो, आपके रिश्तेदारों के पास हो, इसलिए ये वीडियो उनको भी शेयर कीजिए, उनको भी पता लगना चाहिए कि कौन सा कॉइन क्या वैल्यू रखता है। तो जैसे कि आज आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज हम बात करेंगे एक रुपए के सिक्कों के बारे में। मैं आपको आज एक रुपए के दो ऐसे सिक्के दिखाऊंगा जो कि बहुत ज़्यादा महंगे हो चुके हैं। उसकी 2023 में क्या कीमत चल रही थी और 2024 में अब उसकी क्या कीमत हो गई है और आने वाले 2025 में उसकी आगे चल के क्या कीमत होगी। तो दोस्तों वीडियो पूरी एंड तक देखना, तभी आपको पता चलेगा मैं कौन से सिक्के की बात कर रहा हूँ, कौन से मिंट का है, कौन से ईयर का है। ठीक है, आप आधी वीडियो देखते हैं, आप आधी वीडियो देख के मेरे पास फोटो भेज देते हैं, लेकिन वो सिक्का वो होता ही नहीं है जो मैंने आपको दिखाया होता है। या तो मिंट अलग होता है या तो ईयर अलग होता है। इसलिए वीडियो पूरी एंड तक देखिए। वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होती, आठ से दस मिनट की वीडियो होती है, उसी में मैं आपको पूरी जानकारी दे देता हूँ। और दोस्तों आपसे एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात करनी है, ठीक है, आ, कि जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि इस बार जो बुक आई है 2024 की, उसमें प्राइस बहुत कम आए हैं। तो मैंने अपनी पहले वीडियो में भी बताया था कि एक और बुक आने वाली है 2024 की, जो उन प्राइस के ऊपर आएगी जो असली में प्राइस चल रहे हैं कॉइन के, कि कितने ज़्यादा महंगे चल रहे हैं। मार्केट इंस्टीमेट के ऊपर बुक आने वाली है 2024 की। मेरा ही पहला ऐसा चैनल है जो आपको ये चीज़ बता रहा है। मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी बुक आ रही है। अब की बार ये वो नहीं छाप रहे जिन्होंने आज तक बुक छापी थी, अब की बार ये कुछ डीलर मिलके बुक छाप रहे हैं जिन्होंने देखा है कि, कि मार्केट में प्राइस बहुत कम दिए गए हैं बुक में, तो उसके हिसाब से अब बुक न्यू आ रही है एक, तो अब उन्हीं की बुक के हिसाब से कॉइन बिका करेंगे और खरीदा करेंगे। ठीक है, क्योंकि उसमें सही वैल्यू आएगी कि आजकल जो कॉइन की सही वैल्यू चल रही है, क्योंकि जो कि अब क्या बुक आई है उसमें बहुत ही कम कीमत है, सबको पता है कि उसमें बहुत ज़्यादा कम कीमतें आई है। तो वो मैं आपको अभी टाइम पे बताऊंगा, शायद अगले महीने वो बुक आ जाएगी। तो आप में से किसी को भी चाहिए हो तो मुझे जल्द से जल्द बताना, वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा, मैं आपको उस बुक की पूरी जानकारी व्हाट्सएप पे दे दूंगा, कितने की है और कब मिलेगी। आपको अभी तक ये चीज किसी भी यूट्यूबर ने नहीं बताई होगी। तो बिना किसी देरी के अब वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इस सिक्के की बेसिक जानकारी दे देता हूं जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये बनाया गया था 1950 में और उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, मेटल इसका निकल है, सिर्फ एक ही धातु से बनाया गया था, निकल से। वेट इसका 11.66 ग्राम है, साइज इसका 28 एम एम है, शेप इसकी सर्कल है।
तो दोस्तों सबसे पहले हम इस सिक्के की ओवर साइज की बात करेंगे। बीच में आपको अशोक स्तंभ दिख रहा होगा, ये आप देख लीजिए काफी बड़ा। और दोस्तों अशोक स्तंभ के चारों तरफ देख लीजिए लिखा हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये आप देख लीजिए एरो के हिसाब से। अब इस सिक्के की रिवर्स साइड की बात करते हैं। सबसे ऊपर लिखा है एक रुपया हिंदी में, बीच में अंक में एक लिखा है और दोनों तरफ गेहूं की बाली आपको देखने को मिल रही है। अब अंक एक के नीचे देखिए इंग्लिश में रुपी लिखा है और उसके नीचे ईयर लिखा है और ईयर के नीचे आपको मिंट मार्क दिखाई दे रहा होगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों 1950 के सिक्के के बारे में। मैं आपको इसकी वैल्यू बताऊंगा जो पहले चल रही थी, आज चल रही है और आने वाले समय में कितनी होगी। तो दोस्तों इसमें आपको ज्यादा तकलीफ नहीं होगी ढूंढने की, क्योंकि ये एक ही मिनट से बनाया गया था, सिर्फ और सिर्फ बॉम्बे मिंट से सिक्का बनाया गया था। तो ये आपको आसानी से मिल सकता है। अगर आपके पास बहुत सारे एक रुपए के सिक्के हैं तो उसमें ये सिक्का जरूर तलाश करना। स्केयर कैटेगरी का सिक्का है दोस्तों, आराम से बिक जाएगा। कीमत की बात करें तो इसकी फाइन कंडीशन में कीमत जो आज के समय किताब में दी है, मैं आपको अभी किताब की वैल्यू बता रहा हूं कि कितनी कम दे रखी है और असल में कितनी ज्यादा चल रही है। सौ रुपए किताब में दे रखी है, वेरी फाइन कंडीशन में दो सौ रुपए दे रखी है, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में पांच सौ रुपए दे रखी है और यूएनसी कंडीशन में बारह सौ रुपए दे रखी है। ठीक है दोस्तों, लेकिन इसकी जो मार्केट में असल वैल्यू चल रही है वो चल रही है फाइन कंडीशन में तीन सौ रुपए, वेरी फाइन कंडीशन में इसकी चल रही है छह सौ रुपए, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में चल रही है नौ सौ रुपए और यूएनसी कंडीशन में इसकी कीमत चल रही है दोस्तों पंद्रह सौ रुपए प्लस, पंद्रह सौ से ऊपर का सिक्का है ये, ये आप देख लीजिए। और दो हजार जो अभी मैं जो भी अब मैंने आपको बताया कि जो बुक आने वाली है उसमें इस सिक्के के प्राइस डेफिनेटली बढ़ के आएंगे और ज्यादा बढ़ेंगे इस सिक्के के प्राइस, क्योंकि मार्केट में प्राइस चल रहे हैं ज्यादा। तो ये सिक्का आपके कलेक्ट करने लायक है। अगर आपके पास बहुत सारे सिक्के हैं तो ये सिक्का जरूर तलाश कर लीजिए, अच्छा सिक्का है, आराम से बिक जाएगा और आपके कलेक्शन के लिए भी बहुत अच्छा सिक्का है ये 1950 का। अब बात करते हैं हम अगले सिक्के की। ये है उन्नीस सौ चौवन का सिक्का। ये इंडिया के सबसे पहले सिक्के हैं जो ये दो बनाए गए थे एक रुपए के। तो दोस्तों ये आता है रेयर कैटेगरी का सिक्का। ये तो बहुत ही ज्यादा महंगा सिक्का है, लेकिन इसके प्राइस कम दे रखे हैं। मैं आपको बता देता हूं बुक के प्राइस और असल मार्केट का प्राइस क्या चल रहा है। पहले मैं आपको इसकी बेसिक जानकारी दे देता हूं। ये बनाया गया था एक ही मिनट से, बॉम्बे मिंट से बनाया गया था सिर्फ। ये भी आपको ढूंढने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। उन्नीस सौ चौवन का बॉम्बे मिंट का सिक्का। अगर कीमत की बात करें, फाइन कंडीशन में हजार रुपए है, वेरी फाइन कंडीशन में पंद्रह सौ रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में पच्चीस सौ रुपये और यूएनसी कंडीशन में साढ़े छह हजार रुपये। ये किताब की वैल्यू है। मैं ये आपको किताब की कीमत बता रहा हूँ कि किताब में ये कीमतें लिख रखी है सिक्के की। और मार्केट के हिसाब से देखा जाए तो ये सिक्का फाइन कंडीशन में ही दो दो हजार रुपये का है और वेरी फाइन कंडीशन में ये सिक्का आपका हो जाता है तीन हजार रुपये प्लस का। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में ये सिक्का दोस्तों आपका हो जाता है चार हजार से लेके साढ़े चार हजार रुपये का।
और यूएनसी कंडीशन में जैसे कि साढ़े छः हज़ार रुपये कीमत दे रखी है, अब लोगों को तो साढ़े छः हज़ार रुपये काफ़ी लगेंगे, एक रुपये के साढ़े छः हज़ार रुपये मिल रहे हैं तो बहुत मिल रहे हैं। लेकिन नहीं दोस्तों, इसकी कीमत है कम से कम आठ हज़ार रुपये। आठ हज़ार रुपये का यह सिक्का है, ये आप देख लीजिए अपनी स्क्रीन पर, उन्नीस सौ चौवन का। ये सिक्का ध्यान रखना, उन्नीस सौ चौवन बॉम्बे मिंट और 1950 बॉम्बे मिंट, दोनों ही बॉम्बे मिंट के सिक्के हैं। कोई दिक्कत नहीं होगी ढूँढने में, बहुत आसानी से ये सिक्के मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो दोस्तों अगर ये दोनों सिक्के आपके पास है तो ये आप आराम से बेच सकते हैं। टाइम टाइम पे आपके शहरों में एग्जीबिशन लगती रहती है, वहां जाके ये सेल कर सकते हैं। अगर आपके शहर में एग्जीबिशन नहीं लगती, आपके पास यही सिक्का है, ठीक है दोस्तों, यही मिंट का यही सिक्का है, तो ये मैं आपसे खरीदने के लिए तैयार हूँ। आप मुझे नीचे वीडियो पे कमेंट करके बता देना, मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर वहां पर दे दूंगा, हम लोग व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं। अगर इससे भी अलग अब आपको और कोई जानकारी चाहिए तो आप चैनल की मेंबरशिप ले लीजिए। चैनल की मेंबरशिप बिल्कुल भी महंगी नहीं है, बहुत आपके फायदे के लिए ही है। एकदम सबसे सस्ती मेंबरशिप रख रखी है टू नाइन नाइन की, दो सौ निन्यानवे रुपए की एक महीने की मेंबरशिप है, जिसमें आपको तीस से पैंतीस कोइन के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ये आपके फायदे के लिए ही है, क्योंकि आप एग्जीबिशन में अपने सिक्के लेके जाते हो और वहां पे लुट के आ जाते हो, क्योंकि कई लोगों को कीमतें नहीं पता होती कि उनके सिक्के की क्या कीमत है। अब जो एग्जीबिशन में लोग बताते हैं वो आप मान के सच आ जाते हो, क्योंकि आप वीडियो नहीं देखते, फिर बाद में आके वीडियो देखते हो कि तब आपको पता लगता है कि अच्छा ये कॉइन की तो इतनी वैल्यू चल रही थी। मतलब सब्सक्राइबर हैं कुछ ऐसे जिन्हों को ऐसा हुआ है मेरे कई सब्सक्राइबरों के साथ, एग्जीबिशन में गए हैं, महंगे सिक्के बेच के आ गए, लेकिन आके मेरी वीडियो देखी तब उनको पता लगा कि उनका सिक्का तो इतना महंगा है। तो एग्जीबिशन में आप सोच रहे हो कि आपको सही रेट मिल जाएंगे, आपको सही रेट बिल्कुल नहीं मिलेंगे। ये मैं उनकी बात कर रहा हूँ जिनके शहरों में एग्जीबिशन नहीं लगती और जो मार्केट में नए लोग आए हैं। पुराने लोगों को तो सबको पता ही है कि क्या कीमत किस सिक्के की चल रही है, लेकिन नयों को नहीं पता कि मार्केट में पैसा अगर कमाना है तो कैसे कमाना है, अगर उन्हें अपने सिक्के बेचने हैं तो किस तरीके से बेचने हैं। तो दोस्तों आप मुझसे बात कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा इसमें, ठीक है। लेकिन आप ये मत करिए कि मेरे पास व्हाट्सएप पे 200, 200, 300, 300 फोटो एक बारी में दे दोगे, ये बिल्कुल भी मत करिए, तो मुझे ब्लॉक करना पड़ेगा आपको। आप एक अच्छे से फोटो दे दीजिए, क्लियर फोटो होनी चाहिए, मिंट की, ईयर की, सिक्के की, एकदम साफ होनी चाहिए, तभी इंसान देख पाएगा। अगर उसमें आप एकदम ही ब्लर करके फोटो देंगे और 200-300 फोटो दे देंगे तो कोई आपके लिए फ्री में नहीं बैठा, कोई फ्री नहीं है कि जो आपके 200-300 कॉइन चेक करेगा। इसीलिए मैं कहता हूं मेंबरशिप लेके आप मुझसे आराम से बात करिए, मैं आपको पूरा टाइम दूंगा, पूरा अच्छे से समझाऊंगा कि आपका कौन सा सिक्का बिकेगा, कौन सा मिंट का बिकेगा।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।